Hello friends, welcome back to Garbh Guru. मैं dr priyanka yadav और आज हम बात करने वाले हैं pregnancy की बहुत ही कॉमन दिक्कत बैकएक के बारे में, कमर दर्द, जो pregnancy के नौ महीने में हर एक लेडी कई बार फील करती है। और बैकएक के लिए देखो, कोई भी पेन हो, हेडेक हो या बैकएक हो, उसके लिए फ्रिक्वेंटली आप पेन किलर नहीं ले सकते pregnancy के दौरान। तो उसको प्रिवेंट करने के लिए क्या किया जाए? जी हाँ, pregnancy के दौरान जो बैकएक हो रहा है उसको प्रिवेंट करने के भी कुछ तरीके हैं। यदि आप उस तरह से सावधानी रखेंगे तो आपको pregnancy के दौरान बैकएक होगा ही नहीं, और यदि हो रहा है तो उसके ट्रीटमेंट क्या है वो भी हम डिस्कस करने वाले हैं। तो आखिरी तक जुड़े रहेगा video में। video अच्छा लगे तो उसको लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा और Garbh Guru को Subscribe नहीं किया अभी तक तो कर लीजिए, क्योंकि जल्दी से हमें वन मिलियन सब्सक्राइबर इस चैनल पे कंप्लीट करने हैं। बहुत ही जल्दी से वो कंप्लीट होने वाले हैं। तो आप यदि बिना Subscribe के देख रहे हैं तो देख Subscribe कर लीजिए और चैनल को इसी तरह से अपना प्यार देते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं pregnancy के दौरान होने वाले बैकएक के लिए क्या किया जाए। सबसे पहले तो बात करते हैं कि बैकएक होता क्यों है pregnancy के दौरान। सबसे जो कॉमन कॉज है pregnancy हार्मोन। Pregnancy हार्मोन के चलते आपके जो मसल्स रहते हैं, सिर्फ और सिर्फ बैक के मसल नहीं, पूरी बॉडी के मसल्स होंगे वो रिलैक्स रहेंगे और उसके चलते वहाँ पे स्पाज्म भी कभी-कभी जल्दी आ जाता है, तो वहाँ पे आपको बैकएक की दिक्कत ज़्यादा रहेगी। कभी-कभी आपको यहाँ पे शोल्डर पेन भी होगा, तो जो मस्क-, मसल्स है वो थोड़े से वीक हो जाते हैं pregnancy के दौरान, जिसके चलते वहाँ पे फ्रिक्वेंटली आपको स्पाज्म की, पेन की, मस्कुलर पेन की दिक्कत बढ़ जाएगी। दूसरा, वहाँ पे यदि आप किसी भी तरह की चीज़ को उठाने जा रहे हैं, नीचे चीज़ रखी है, आप हमारी टेंडेंसी क्या रहते हैं, हम कमर से झुक के उठा लेते हैं, ऐसे आपको नहीं रहना है। आपको क्या करना है, नी को बेंड करके बैठना है, आपकी बैक होगी वो स्ट्रेट होनी चाहिए और वो चीज़ उठानी है और फिर खड़े होना है। तो वहाँ पे इस तरह से करेंगे तो कमर के जो मसल्स है उसके ऊपर स्ट्रेस नहीं आएगा, तो आपको वहाँ पे कमर दर्द की दिक्कत कम होगी। दूसरा, वहाँ पे बहुत ज़्यादा भारी सामान आपको नहीं उठाना है। तो भारी सामान यानी कितना, तो एक रूल बना है कि पाँच किलो से ज़्यादा pregnancy के दौरान एक साथ वजन आपको नहीं उठाना है। पाँच किलो तक का वजन आप उठा सकते हैं, उससे ज़्यादा वजन एक साथ आपको नहीं उठाना है। दूसरा, यहाँ पे क्या होगा, यदि आपकी सिटिंग जॉब है तो आपको बैठने में वहाँ पे दिक्कत आएगी, तो उस टाइम पे आप चेयर में पिलो रखिए या उसी तरह की चेयर भी मिलती है बाज़ार में डिज़ाइन की हुई, जिससे आपको बैकएक कम हो, तो उस डिवाइस का इस्तेमाल कीजिए। तो इस तरह से यदि आपकी सिटिंग जॉब है तो भी आपको एक्स्ट्रा केयर करनी पड़ेगी। और उसी तरह से यदि आपको स्टैंडिंग जॉब है, ज़्यादा टाइम तक आप खड़े भी रहेंगे तो भी आपको कमर दर्द की दिक्कत हो सकती है। और उस टाइम पे आप कैसे चप्पल पहनते हैं, हील्स तो बिल्कुल नहीं पहनना है, फ्लैट चप्पल पहननी है। स्पेशली डॉक्टर चप्पल जो आती है, जो किसी को नी की दिक्कत रहती है, नी पेन की दिक्कत रहती है या किसी को ऐसे भी दिक्कत रहती है, तो स्पेशल चप्पल आते बाज़ार में, आप वो ले सकते हैं। डॉक्टर चप्पल बोलेंगे तो आप ऑनलाइन भी सर्च करेंगे या किसी भी आप शॉप पे भी बोलेंगे तो आपको मिल जाएगा। तो वहाँ पे आप वो पहनेंगे पूरा नौ महीना तक, ऊपर की ड्रेसिंग कैसी भी, लेकिन नीचे आपको डॉक्टर चप्पल ही पहनने, तो उससे आपको कभी भी बैकएक की दिक्कत नहीं आएगी, कभी भी आपको इंजरी की दिक्कत नहीं आएगी। कभी कभी क्या होता है कि चलते चलते जो मैंने बताया ना आपका प्रेगनेंसी में बेली भी बढ़ेगी, तो उसके चलते सेंटर ऑफ ग्रेविटी चेंज होगी, तो आपका बैलेंस भी बिगड़ सकता है। तो प्रेगनेंसी के दौरान दूसरी दिक्कत ये रहती है कि चलते चलते आपका पैर इस तरह से मुड़ जाएगा, तो वो भी नहीं होगा। यदि आप थोड़ी सी हील पहनेंगे तो दिक्कत ज़्यादा बढ़ सकती है, तो यदि आप फ्लैट चप्पल पहनेंगे तो आपको वो दिक्कत भी नहीं आएगी। दूसरा आपको क्या करना है, रात में सोते समय यदि आपको ऑलरेडी पेन हो रहा है तो रात में सोते समय आप सिसमी ऑयल से या किसी भी तरह के एसेंशियल ऑयल से मसाज भी कर सकते हैं, विक्स भी लगा सकते हैं। तो इस तरह से ऑयल और विक्स दोनों मिक्स करके लगा सकते हैं। तो इस तरह से मसाज करके रात में सोएंगे तो भी आपको बैकएक में आराम मिलेगा। डाइट में यदि आप विटामिन नहीं ले रहे तो भी आपको बैकएक की दिक्कत रहेगी। स्पेशली आप कैल्शियम कम है आपके अंदर या विटामिन डी थ्री कम है तो भी दिक्कत रहेगी। तो प्रेगनेंसी के दौरान कैल्शियम की गोली तो चलेगी, लेकिन विटामिन डी का भी आपको शायद इंजेक्शन लगेगा जो छः महीने में एक बार लगता है। और यदि प्रेगनेंसी के दौरान वीकनेस बैकएक ज़्यादा हो तो वो तीन चार महीने में भी रिपीट कर सकते हैं आप, या फिर विटामिन डी के सचेट्स आपको दिए गए होंगे। तो प्रेगनेंसी के दौरान कैल्शियम और विटामिन डी लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दूसरा, आप सुबह में जब वहाँ पे हल्की धूप हो तब 10-15 मिनट टहलने की आदत बना लो, या फिर अपनी बालकनी में बैठो ऐसे सिंपल, तो 10-15 मिनट सनलाइट का एक्सपोजर होना चाहिए। उस टाइम पे ये ध्यान में रखिएगा कि आप सनस्क्रीन या कोई लोशन लगाने के बाद ना बैठे हो, बेयर स्किन होनी चाहिए। उसके बाद 10-15 मिनट आपको सनबाथ लेना है। दूसरा, कैल्शियम के लिए क्या किया जाए, तो उसके लिए आप दिन में दो बार दूध पियेंगे, एक सुबह में और एक रात में, तो कैल्शियम भी अच्छे से मिलता रहेगा। प्रोटीन भी अच्छे से लेना है। प्रोटीन के लिए मैंने बहुत सारी वेराइटी वाली रेसिपी मेरे चैनल पे अपलोड की है, तो वहाँ पे आप देख सकते हैं। मॉर्निंग में स्पेशली आपको प्रोटीन अच्छे से लेना है, जिससे बच्चे का वजन भी अच्छे से बढ़ेगा। दूसरा क्या रहता है, सोने की पोजीशन का भी बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ेगा। यदि आप सीधा लेट के सोते हैं तो वो बंद कर दीजिए। प्रेगनेंसी के दौरान लेफ्ट लेटरल पोजीशन सबसे बेस्ट रहती है। करवट लेके सोना है, कभी कभी आप राइट में भी सो सकते हैं, तो करवट लेके सोएंगे तो बैक किक की दिक्कत नहीं आएगी। अब वो क्यों? क्योंकि देखो प्रेगनेंसी के दौरान आपकी बच्चेदानी का वजन बढ़ेगा, तो ज़्यादा बढ़ी हुई बच्चेदानी आपकी जो मेन नस होती है खून की, उसके ऊपर दबाव देगा और उसके चलते हार्ट तक जाने वाला जो ब्लड रहता है वो थोड़ा सा कम जाएगा। उसके चलते आपको बैकएक हो सकता है, हेडेक हो सकता है, बीपी फ्लक्चुएट हो सकता है आपका। तो आप वहाँ पे सीधा ना सो के करवट लेके सोने की हैबिट बना लो। यदि बहुत ज़्यादा फिर भी डिस्कम्फर्ट आपको रहता है तो आप मेटर्निटी पिलो का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मेटर्निटी पिलो ना लेना चाहे तो घर पे जो तीन चार पिलो का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप एक दो पैरों के बीच में लगा के सो सकते हैं, एक आप पीछे रख के सो सकते हैं। तो वहाँ पे यदि मेटर्निटी पिलो का इस्तेमाल करेंगे या इस तरह से ज़्यादा पिलो लेंगे तो आपको बैक की दिक्कत कम रहेगी। दूसरा, यदि आप सो रहे हो तो ऐसे तुरंत ही खड़े नहीं हो जाना है, पहले करवट लेना है, बाद में आपको खड़ा होना है। तो आपको वहाँ पे सडन जो झर्क आता है उसके चलते कभी-कभी आपको स्पाज्म आ जाएगा, दर्द बढ़ जाएगा। तो ऐसा आपको नहीं करना है, धीरे से करवट लेके खड़े होना है आपको। और स्पेसिफिक एक्सरसाइज भी होते, योगासन भी होते जिससे आपको बैकएक में रिलीफ मिले, तो आप वो भी ट्राई कर सकते हैं। यदि इसमें से भी कुछ क्वेरी हो, कुछ कंफ्यूजन हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ ही सकते हैं या Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं। video अच्छा लगे तो उसको लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। अभी तक Subscribe नहीं किया है तो कर लीजिए, आपके लिए बिल्कुल ही फ्री है। तो चलिए फ्रेंड, फिर जल्दी से मिलेंगे नए वीडियोस के साथ। तब तक के लिए stay healthy, stay happy, bye.